हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और डेली यूज़ में में बहुत ज़्यादा यूज़ में डेली आने वाला एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट के साथ आपके सामने आया हूँ, जो है मीमी का स्टेलाइज़र। आपको, आप सभी को जैसा पता है कि कोविड आने के बाद कोविड ने हमें एक चीज़ तो ज़रूर सिखा दिया है कि किसी भी इंसान को के लाइफ में स्वच्छता, neat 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 and cleanliness या फिर हाइजीन कितना इम्पोर्टेंस रखता है। विशेषकर खासकर अगर हम लोग देखें तो अपने आप को जर्म्स और बैक्टीरिया से दूर रखना हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट होता है, ये मुझे हम लोगों को समझ में आ गया आफ्टर कोविड। उसके बाद अगर हम बात करें खासकर अगर बच्चों के बारे में, तो बच्चों को सबसे ज़्यादा अगर प्रॉब्लम होता है इन्फेक्शंस के कारण। और इन्फेक्शंस कैसे आते हैं? जर्म्स, बैक्टीरिया, फंगस, वायरस, इस इन सभी चीज़ों से। तो बच्चों को सेफ रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे जो होते हैं टोटली, मतलब अगर देखा जाए तो एक से डेढ़ साल, दो साल तक टोटली दूध या मिल्क या मिल्क के प्रोडक्ट्स पे ही डिपेंडेंट होते हैं। और मिल्क और मिल्क के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसमें वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं जर्म्स और बैक्टीरिया को अपनी तरफ, जिसके कारण बच्चे अक्सर बीमार पड़ जाते हैं। कभी उनको लूज मोशन हो रहा है, कभी वोमिटिंग है, या फिर कभी अगर आप देख सकते हैं फीवर होता है, कभी कुछ वगैरह वगैरह चीज़ों से वो अक्सर ग्रसित रहते हैं। तो बच्चों को उनका जो प्रोडक्ट होता है, उनको डेली यूज़ में आने वाले प्रोडक्ट को स्टरलाइज करके देना उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब स्टरलाइज होता क्या है? स्टरलाइजेशन कुछ और नहीं, एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें कि जर्म्स और बैक्टीरिया को मार के ख़त्म किया जाता है with the help of heat, गर्म गर्मी के जरिए, आइदर वो स्टीम के जरिए हो या गर्म पानी के जरिए हो। तो स्टीम के जरिए जो हम लोग किसी भी प्रोडक्ट को जर्म्स एंड बैक्टीरिया फ्री करते हैं, उस प्रोसेस को हम लोग स्टरलाइजेशन बोलते हैं। अब स्टरलाइजेशन जो प्रोसेस है, जिस प्रोडक्ट के जरिए होता है, जिस इक्विपमेंट के जरिए होता है, उस इक्विपमेंट को स्टरलाइजर बोला जाता है। तो ये आपके सामने मैं जो स्टरलाइजर के साथ खड़ा हूँ वो है मीमी का सिक्स बॉटल स्टरलाइजर। इस बॉट इसमें एक साथ आप छः बॉटल को स्टरलाइज कर सकते हैं। ये काफ़ी बड़ा होता है, काफ़ी अच्छा होता है, काफ़ी डेली यूज़ में आने वाला प्रोडक्ट है। और एक बार में आप दिन भर का पूरा जितना भी बॉटल्स यूज़ करने के लिए है, एक बार में मैक्सिमम कि कोई भी छः बॉटल यूज़ कर सकते हैं। तो छः बॉटल एक बार में आप इसमें स्टरलाइज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो इसमें देखिए आप जैसा कि लिखा हुआ है कि three in one steam sterilizer है। Three in one steam sterilizer यानी इसमें तीन काम एक संग कर सकते हैं। पहला, आप इसको स्टरलाइज कर सकते हैं। दूसरा, आप इसमें आप अपना फूड बेबी का मिल्क गर्म कर सकते हैं। तीसरा, आप बेबी का फूड गर्म कर सकते हैं। ये तीनों काम एक साथ आप कर सकते हैं यहाँ पे। तो हम लोग बॉक्स को अनबॉक्स, इस स्टरलाइजर को अनबॉक्स करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि ये कैसा लगता है देखने में।
तो ये हमारा स्टरलाइज़र है, आपको देख सकते हैं इसका लुक वाइज बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है, कॉम्पैक्ट ही है। आप इजीली इजीली इसको कैरी कैरी भी कर सकते हैं। बॉक्स पे आप भी जैसा देख सकते हैं हैंडल दिया हुआ है ताकि आप इजीली कहीं भी कैरी कर सकें। चलिए अब हम लोग इसको अनबॉक्स कर लिया हमने, ये हमारे पास में पूरा सेट है। अब इसे पहले फिटिंग करना समझ लेते हैं। ये हो गया हमारा आपका। सबसे पहले ये देखिए इसका फिटिंग प्रोसेस होता है ये वाला, ये आपका ये आ गया। इसके ऊपर में हम बात करें तो ये हमारा एक्सेसरीज़ के लिए हो गया और ये ऊपर से कैप हो गया। यहाँ आप देख सकते हैं प्लग दिया हुआ है, इसके अलावा यहाँ पे स्विच दिया हुआ है ऑन ऑफ के लिए, यहाँ स्विच भी आप देख सकते हैं, ये स्विच दिया हुआ है। और यहाँ पे आपका लाइट ब्लिंक करेगा, ब्लू लाइट यहाँ पे ब्लिंक करता रहेगा जब ये फंक्शन फंक्शनल रहेगा, ठीक है। तो ये आपका सबसे पहले देख लिया हमने फिटिंग इसको कैसे किया जाता है। फर्स्ट स्टेप में ये आता है, उसके बाद सेकंड स्टेप में ये रहता है और थर्ड फ्लोर पे ये होता है, उसके ऊपर ये कैप होता है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि कोई भी प्रोडक्ट को हम लोग जब परचेज करके मार्केट से लेके आते हैं उसे सेल्फ क्लीनिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये जब हम मार्केट से लेके आते हैं तो कंपनी में या फिर आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे इसके साथ मैनुअल भी मिल रहा है, आप मैनुअल भी अगर पढ़ेंगे तो सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। फिर भी मैं अपने इस वीडियो में आपको क्लियर बता देता हूँ। तो सबसे पहले इसमें आपको 90 ml पानी डाल के सेल्फ स्टरलाइज करना होगा ताकि इसके अंदर मौजूद जो भी जर्म्स, बैक्टीरिया वगैरह जो भी है वो सारा मरकर साफ हो जाए, क्लीन हो जाए। उसके बाद आप नेक्स्ट यूज़ करने के लिए रेडी हो जाएगा। तो फर्स्ट जो ऑपरेशन इसका होगा इसमें 90 ml पानी डालेंगे। अब आप सोच रहे होंगे 90 ml पानी डालेंगे कैसे, मेजर कैसे करेंगे। तो इसके साथ देख रहे हैं ये दो एक्सेसरीज एक्स्ट्रा आपको मिल रहा है। तो अगर हम लोग देखें सबसे पहला ये आपको टोंग मिल रहा है जिसको चिमटी कहते हैं, जिसके जरिए आपको सारा इक्विपमेंट इसके अंदर से निकालना है, क्योंकि अगर इसके अंदर हाथ डालेंगे या निकाल कर कुछ निकालते हैं तो हमारे हाथों में मौजूद जर्म्स और बैक्टीरिया इसके अंदर चला जाएगा। और इसके जरिए अगर निकालते हैं तो इसमें मौजूद जो भी प्रोडक्ट है, बॉटल है, accessories है, जो भी है, तो ये सारा 24 आवर्स तक से आपका स्टरलाइज रहेगा। तो हमेशा मैं सजेस्ट करूंगा आप इसी टोंग का इस्तेमाल करें किसी भी अंदर से सामान को निकालने के लिए। तो ये आपका टोंग हो गया। अब हम लोग बात कर रहे थे मेजरमेंट का। तो मेजरमेंट के लिए आप यहाँ देख सकते हैं ये मेजरिंग कप दिया हुआ है, जिसके ऊपर में आप देखिए मेजरमेंट दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे जीरो है, ट्वेंटी है, आपका सब ऐसे करके जीरो है, उसके बाद थर्टी है, उसके बाद सिक्सटी है, नाइन्टी है, वन ट्वेंटी, वन एट्टी है, ऐसे करके आपका है मेजरमेंट, मेजरमेंट यहाँ पूरा दिया हुआ है। इससे आपको सबसे पहले नाइन्टी एम एल पानी मेजर करना है। नाइन्टी एम एल पानी मेजर करके आपको ये प्लेट के ऊपर डालना है। इस प्लेट के ऊपर में आपको नाइन्टी एम एल पानी इस ढंग से डाल देना है। उसके बाद आप इसको इस ढंग से बैठाइएगा, ये प्लग आप लगाइएगा और यहाँ आप जो स्विच देख रहे हैं इसको ऑन कर देना है।
ऑन करने के बाद में ये आपको ऐसे ही छोड़ देना है। फर्स्ट ऑपरेशन जो 90 ml पानी के साथ हो रहा है वो आपका सेल्फ स्टरलाइज होगा। आप देखिएगा कुछ देर के बाद जो प्लग लगने के बाद, ऑन करने के बाद धीरे धीरे देखिएगा स्टीम बनना स्टार्ट होगा, वेपर बनना इसमें स्टार्ट होगा और पूरा अंदर फैल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप इसको छोड़ दीजिएगा। ऑटोमेटिक 10 से 12 मिनट ये टाइम लेता है ऑटो कट होने में। ये ऑटो कट हो जाएगा, एक हल्का सा कट से आवाज़ होगा और यहाँ पे ये ब्लू लाइट से वापस ये रेड लाइट जल जाएगा या फिर नॉर्मल ऑफ हो जाएगा, ये लाइट पूरा कंप्लीट ब्लू से ऑफ हो जाएगा। तो ये कंप्लीट समझ लीजिए अब बंद हो गया। लेकिन संग संग आप इसको ओपन नहीं कीजिएगा, कारण क्या है, स्टीम की जो से जो जलता है वो बहुत गहरा बर्न होता है। तो आप जैसे ही ओपन कीजिएगा इसके अंदर मौजूद जो स्टीम होगा, गर्म भाप होगा, उससे आपके फिंगर्स जलने के चांसेस है। तो आप इसे कुछ देर पाँच सात मिनट छोड़ दीजिएगा। तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे थ्री होल से, यहाँ थ्री होल से, इन सिक्स होल से जो भी इसमें स्टीम बना हुआ वो निकल जाएगा, अंदर का इक्विपमेंट थोड़ा ठंडा हो जाएगा, आप उसे ओपन कर सकते हैं। उसके बाद फिर से आप 20 मिनट के बाद आप फिर से इसको रीयूज़ करने के लिए अब रेडी हो जाएगा। अब हम लोगों को अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें अगर बॉटल्स कैसा डालना है, बॉटल में अगर अभी मेरे पास बॉटल अगर होता तो मैं, मैं आपको दिखाता हूँ। एक बॉटल में आप, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे इसमें फिटिंग किया जाता है। तो सबसे पहले ये देख लीजिए, ये आपका पूरा सेट है। अच्छा, इसके साथ एक और मैं बात बतला दूं, इसके साथ आपको वारंटी कार्ड भी मिलता है और जैसा कि आप देख पा रहे हैं बॉक्स में भी वारंटी लिखा हुआ है, 24 मंथ्स की इसमें वारंटी होती है। तो ये 24 मंथ्स की वारंटी इसमें होती है। तो और ये वारंटी कार्ड में आप जब भी परचेस कीजिए तो वारंटी कार्ड में डेट वगैरह अपना और दुकान का स्टाम्प वगैरह में लेकर ही आप यूज़ कीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये आपका जैसे हो गया, ये आपका बॉटल है। अब इसमें जैसा कि देख पा रहे हैं ये अंदर केस बना हुआ है, ये देखिए ये हमारा केस बना हुआ है। इसमें बॉटल आपको इस ढंग से उल्टा करके डालना है, ये हमने डाल दिया, जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ आपको, बॉटल इस ढंग से आपको प्लेस करना है ताकि इसके अंदर से निकलने वाला स्टीम बॉटल के अंदर जा सके और बॉटल के अंदर जो भी जर्म्स और बैक्टीरिया इमीडिएटली मर के खत्म हो जाए। तो ये आप देख सकते हैं इस ढंग से हमने बॉटल को प्लेस किया इसमें। अब हम लोग बात करेंगे इस ढंग से करके जितना भी बॉटल है वो प्लेस कर लेंगे। इसके बाद इस एक्सेसरीज वाले बॉक्स को यहाँ डालेंगे। इसमें ओपन करने के बाद निप्पल हटाकर, निप्पल इसमें स्टरलाइज नहीं किया जाता है। निप्पल को स्टरलाइज करने के लिए हमेशा हल्का ल्यूक वार्म वाटर या हल्का गुनगुना पानी लेकर उसमें डिप करके पाँच सात बार निकाल लीजिएगा तो nipple hundred percent germs and bacteria free हो जाता है। तो निप्पल गलती से भी इसमें मत डालिएगा क्योंकि उसका निप्पल का शेप एंड कलर खराब, शेप एंड कलर्स जो होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं। बाकी रहा accessories, जैसे एक कैप हो, डस्ट फ्री कैप हो गया, ये कैप हो गया, ये आपका लीकेज प्रूफ स्टॉपर हो गया, ये सारी चीज़ों को यहाँ डाल दिया। एक बार में आप यहाँ पे मैंने पहले ही दिखाया है कि छः बॉटल आप एक साथ स्टरलाइज कर सकते हैं। यहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हैं सिक्स गैप्स, सिक्स होल्स बने हुए हैं, तो सिक्स पोजीशंस में आप छः बॉटल को स्टरलाइज पे डाल सकते हैं।
ये हमने डाला, एक सीरीज हमने इसमें डाल दिया है। अब इसे हमने प्लेस किया। प्लेस करने के बाद फिर से हम ये कैप प्लग लगा प्लग इन करेंगे। प्लग इन करने के बाद यहाँ स्विच देंगे, ऑन करने के बाद फिर से हम देखेंगे यहाँ ब्लू लाइट जल जाती है। उसके बाद आप इसे स्टरलाइज करने के लिए छोड़ दीजिएगा। ये फिर से 10 से 12 मिनट का टाइम लेगा और 10 से 12 मिनट के बाद कंप्लीट इसके अंदर जो भी सामान है स्टीम के जरिए 100% जर्म्स एंड बैक्टीरिया फ्री हो जाएगा और फ्री होने के बाद ऑटो कट हो जाएगा। ये 10 से 12 मिनट में लाइट ऑफ हो जाएगी। और उसके बाद संग संग फिर से मैं बोल रहा हूँ कि संग संग इसे ओपन मत कीजिएगा, अंदर का स्टीम से आपके फिंगर्स या हाथ जलने के चांसेस हैं। उसके बाद 5-7 मिनट छोड़ दीजिएगा, जो इसमें गैप्स बने हुए हैं इस गैप्स के जरिए सारा अन-, जो एक्सेस स्टीम है निकल जाएगा, अंदर का पो-, म, पूरा इक्विपमेंट थोड़ा ठंडा हो जाएगा। उसके बाद आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें से बच्चे को जैसे बॉटल देना, जब जितना बॉटल का जरूरत पड़ा उस हिसाब से आपने बॉटल निकाला। तो हमेशा इस टोंग के जरिए आपको किसी भी सामान को निकालना है। अगर हम हाथ डालिएगा तो हाथ में मौजूद जर्म्स एंड बैक्टीरिया अंदर जाएगा और इसमें जाने के बाद में जो भी इसमें सामान है सारा फिर आपका जर्म्स एंड बैक्टीरिया से लेस हो जाएगा। इसीलिए हम बता रहे, सजेस्ट करते हैं हम कि आप टोंग का इस्तेमाल कीजिए। इस टोंग के जरिए बहुत आसानी से आप बॉटल को, एक बॉटल का रिक्वायरमेंट है, एक बॉटल आपने निकाल लिया। उसके बाद इसी टोंग के जरिए आप अपना बाकी का जो सामान है इस ढंग से आप निकाल सकते हैं, निकाल के आप रीयूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारा स्टरलाइजेशन का प्रोसेस। और स्टरलाइजेशन के लिए जो आपको पानी की रिक्वायरमेंट है वो 60 एम एल होगा, ये ध्यान रखिएगा। इसी मेजरिंग कप से आप 60 एम एल पानी लेकर आप इसमें डालिएगा और उसके बाद स्टरलाइज। तो आपको दो बातें ध्यान रखना है। फर्स्ट ऑपरेशन जो परचेस करने के सिर्फ एक बार 90 एम एल पानी डाल के कंप्लीट स्टरलाइज करना है, उसके बाद आपको 90 एम एल पानी की जरूरत नहीं है। जब भी आप उसके बाद स्टरलाइज कीजिए, 60 एम एल पानी मेजर करके इसमें डालिए, उसके बाद जैसे मैंने प्रोसेस बताया स्टरलाइजेशन का, वो प्रोसेस कीजिए। अब हम लोग बात करते हैं स्टरलाइजेशन का अगर काम हो जाता है तो अब बात करते हैं हम लोग बेबी का जैसे सपोज फूड बनाया है, बेबी का फूड बनाने के बाद मिल्क बनाया है, बेबी ने मिल्क अभी पिया नहीं, जैसे इतना मैंने हमने मिल्क बनाया और बेबी अभी पूरा मिल्क नहीं पीता है, और जैसे टू ट्वेंटी एम एल बनाया, टू हंड्रेड एम एल हमने बनाया, बेबी हंड्रेड एम एल मिल्क पीता है, उसके बाद हंड्रेड एम एल छोड़ देता है। अब इस मिल्क को दोबारा अगर गैस में हम लोग चढ़ाते हैं तो गैस में किसी भी प्रोडक्ट का, फूड का जो बार बार गैस के ऊपर जाने से या फ्लेम के ऊपर जाने से उसका मिनरल्स बर्न होता है, उसका टेस्ट खराब हो जाता है, बेबी भी फिर बाद में पीना नहीं चाहेगा। तो इसको दोबारा गर्म करना है। दोबारा गर्म करने के लिए सबसे पहले हम इसमें 80 टू 100 एम एल पानी डालेंगे। इसी से मेजर करके हम 80 टू 100 एम एल पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद में उसके बाद हम लोग जो है इसको इस ढंग से प्लेस करेंगे। ये हमने प्लेस किया इसको, उसके बाद में ये प्लेस हो गया। उसके बाद हम इसमें जो मिल्क है इसको बाकायदा इस ढंग से निप्पल है, निप्पल बिना निकाल, निप्पल निकाल कर इस ढंग से इसको कैप लगा देंगे ऐसे करके। मैं दिखा देता हूं आपको ये बॉटल में इस ढंग से हम कैप लगा दिए। कैप लगाने के बाद में इसको ऐसे बंद तो होगा नहीं, तब आप इसको ओपन कर सकते हैं। ठीक है, पानी इसमें 80 टू 100 एमएल डालना है, इसको ऐसे करके आप डाल दिया आपने। अंदर से जो स्टीम बनेगा, बेबी को जितना गर्म मिल्क देने के लिए चाहिए उतना गर्म इसमें हो जाता है। 35 डिग्री सेल्सियस तक बेबी को हम लोग वार्म फूड देते हैं, मिल्क देते हैं, उतना इसमें आसानी से गर्म हो जाता है। अब ये ढक्कन इसलिए हमने लगाने बोला कि नहीं तो जो भी बाहर से जम्स वगैरह होगा या फिर इसका स्टीम होगा उसके अंदर चला जाएगा, मिल्क में पानी वाला टेस्ट आ जाएगा। तो ये आपका मिल्क गर्म करने का प्रोसेस हुआ। अगर आपको फूड गर्म करना है इसी ढंग से तो आपको कुछ नहीं करना है। एक बोल में स्टील का या फिर प्लास्टिक का जो भी बोल हो, आप नॉर्मल बोल में फूड बेबी का बना हुआ है उसमें इसमें डालेंगे, इसको इस ढंग से आप बॉक्स लगाएंगे। ठीक है। हाँ, एक बात और ध्यान रखिएगा, ऊपर से कवर कर दीजिएगा जो भी होगा, नहीं तो स्टीम जो इसमें जा रहा है वो फिर पानी बन के उस फूड में गिरेगा तो फूड का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो आप इस ढंग से इसको कवर कर दिया आपने, अंदर फूड को बोल में रख दिया है। और यहाँ पर आपको जो पानी डालना है 100 से 200 ml, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, फूड गर्म करने के लिए 100 से 200 ml पानी डालेंगे, उसको इस, इस ढंग से लगाएंगे, प्लग लगाएंगे, स्विच देंगे और स्विच देने के बाद आप 10 से 12 मिनट छोड़ दीजिए, ऑटो कट हो जाएगा। ये ब्लू लाइट जलेगा जब ऑन कीजिएगा, जब ऑटो कट हो जाएगा ब्लू लाइट ऑफ हो जाएगा। इसका मतलब आप समझ लीजिए कि फूड गर्म हो चुका है। 2 4 5 मिनट आप छोड़ दीजिए, अंदर में जो स्टीम है इससे लीक होकर निकल जाएगा। उसके बाद आप उसे आप रीयूज़ के आप फूड को निकाल कर बेबी को से मिला लीजिए बढ़िया से, या मिल्क है तो मिल्क को शेक कर लीजिए और वापस से बेबी को दे सकते हैं। ये था हमारा थ्री इन वन प्रोसीड्योर। पहला स्टरलाइजेशन जिसमें 60 एम एल पानी, दूसरा मिल्क वार्म जिसमें 80 टू 100 एम एल पानी, और तीसरा फूड वार्म जिसमें 100 टू 200 एम एल पानी। और सा, सा, अब इसके अगर हम लोग और फर्स्ट ऑपरेशन एक ही बार जो परचेस करने के लिए, के लिए लेके जा रहे हैं उस समय तो 90 एम एल पानी। ये था हमारा इसका प्रोसीड्योर, इसका ऑपरेटिंग प्रोसीड्योर। अगर हम लोग अब बात करते हैं कि इसका क्लीनिंग कैसे किया जाए, तो सबसे पहले आपको बतला दें कि जहां पर आयरन ज़्यादा होगा वाटर में तो कई बार होता है कि कुछ दिनों के बाद ये हीट करना, वार्म करना बंद कर दे, स्टीम बनाना बंद कर देता है। क्यों? अगर पानी में जिस एरिया में आप रह रहे हैं उस एरिया में अगर पानी में ज़्यादा ज़्यादा आयरन है तो उस जगह होगा क्या कि प्लेट के ऊपर वो आयरन, पानी तो वेपर बन के उड़ जाता है जो प्योरेस्ट फॉर्म होता है, उसमें मौजूद डस्ट पार्टिकल्स या आयरन पार्टिकल्स या कोई मिनरल्स है उसमें, तो वो प्लेट के ऊपर सूख कर जमना स्टार्ट हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है प्लेट तो हीट होता है लेकिन हीट ऊपर नहीं आ पाता है, तो इसके ऊपर जो पानी होता है उसका स्टीम नहीं बन पाता है। तब इसे क्लीन करना बहुत ज़रूरी होता है। तो क्लीन करना करते रहना चाहिए हर पाँच सात दस यूज़ के बाद में आप लोग, हम लोग सजेस्ट करते हैं कि इसे आप रेगुलर हर 10 यूज़ के बाद में ज़रूर क्लीन कर लीजिए। क्लीनिंग करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, नॉर्मल विनेगर जो आता है थ्री ती, तीन चम्मच विनेगर एक चम्मच water, three is to one के रेशियो में विनेगर और वाटर। नॉर्मल मार्केट में विनेगर्स आपको मिल जाएंगे, नॉर्मल किराने के दुकान वगैरह पे आपको तीन स्पून विनेगर, एक स्पून वाटर का लेकर एक सोल्यूशन बनाना है, उसको इसमें डाल देना है। डालकर कुछ देर के लिए आपको छोड़ देना, उस टाइम पे प्लग व्लग ना लगाएं, ज़्यादा बेटर होगा। तो इसको डालकर आप छोड़ दीजिएगा half an hour to forty five minutes maximum. तो उस पर्टिकुलर टाइम पे इसमें मौजूद जो भी आपका डस्ट पार्टिकल्स जमा होगा, आप देखिएगा कुछ देर के बाद वो कट कर बाहर निकलने आए लगेंगे और वो ऊपर आपको तैरता हुआ नजर आएगा। आप उस पर्टिकुलर टाइम पे हल्का रुई वगैरह कुछ है या हल्का सॉफ्ट कॉटन के कपड़े से इसको जैसा रगड़ लीजिए तो जो भी मौजूद इसमें होगा वो सारा क्लीन हो जाएगा। इसको आप फेंक दीजिए। नॉर्मल वाटर या मिनरल वाटर है तो उससे एक दो बार आप उसको वॉश कर लीजिए। खाली ध्यान रहे पानी यहाँ नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इसका आईसी और इसका सारा सर्किट बोर्ड यहाँ पर है, वो जलने का चांसेस होता है। तो खाली ध्यान रहे यहाँ पानी नहीं जाना चाहिए, यहाँ पानी नहीं जाना चाहिए। नॉर्मल पानी से आप इसको ऐसे लेकर फेंक दीजिए, क्लीन हो जाएगा। तो ये था हमारा three in one six bottle steam steriliser के बारे में सारा। तो होप आपको ये प्रोडक्ट हमारा काफ़ी पसंद आएगा, होप हमारा ये वीडियो भी काफ़ी पसंद आएगा। Thank you.